क्वेश्चन नंबर थ्री का ही जो अथवा करके क्वेश्चन दिया है, कह रहा है पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु सोनू की आयु की तीन गुनी थी, दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दो गुनी है। तो ये जो वर्ड दिया होता है दो गुनी तीन गुनी, इसी के हेल्प से क्वेश्चन सॉल्व होता है। दो क्या कह रहा है कि दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दो गुनी हो जाएगी। नूरी और सोनू की आयु कितनी है? छः नंबर में क्वेश्चन है छोटा सा एक। तो चलिए देखते हैं कि जब आयु से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है तो उसे कैसे सॉल्व करते हैं। आपको एक चीज़ हमेशा याद रखना है कि जब कभी भी एज से रिलेटेड, उम्र से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आएगा तो आपको हमेशा वर्तमान उम्र ही मानना होता है, वर्तमान आयु ही मानना होता है, ठीक है। अब यहाँ पे नूरी और सोनू की बात हो रही थी तो हमने यहाँ पे लिख लिया है माना नूरी एवं सोनू की वर्तमान उम्र क्रमशः एक्स वर्ष तथा वाई वर्ष है। हम किसकी बात कर रहे हैं? वर्तमान उम्र की बात कर रहे हैं। नूरी का उम्र एक्स वर्ष मान लिया गया और सोनू का क्या मान लिया गया? वाई वर्ष मान लिया गया। इस तरह के क्वेश्चन में दो कंडीशन होते हैं। तो पहली शर्त में ये कह रहा था कि पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु सोनू की आयु का दोगुनी था, ठीक है, तिगुना था सॉरी। तो सबसे पहले पाँच वर्ष पूर्व दोनों का आयु निकालेंगे, तब जाके दोगुना तीन जो भी कहेगा वो करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु, तो पूर्व का मतलब पहले होता है, तो अभी आपसे पूछा जाए पाँच वर्ष पहले आपकी उम्र क्या होगी तो पाँच माइनस ही तो करेंगे, तो ये हो गया एक्स माइनस फाइव वर्ष। इसी प्रकार पाँच वर्ष पहले डॉट डॉट का मतलब पाँच वर्ष पूर्व सोनू की आयु, तो उसका वर्तमान आयु वाई है तो वाई माइनस फाइव वर्ष हो जाएगा। अब प्रश्न के अनुसार कह रहा था कि पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु सोनू की आयु की तिगुना था, नूरी की आयु सोनू की आयु का तिगुना था, तो तीन से गुणा कर देंगे सोनू की आयु में तो दोनों वैल्यू बराबर हो जाएगी। अब देखिए एक्स माइनस फाइव वैसे है, थ्री का वाई मल्टीप्लाई करेंगे थ्री वाई और थ्री का माइनस फाइव में होगा थ्री फाइव जो माइनस का फिफ्टीन, एक्स यहीं रहने दिया गया प्लस है थ्री वाई उधर गया है तो minus three y, minus fifteen इधर ही है और माइनस जब फाइव इधर आया है तो क्या हो गया है प्लस हो गया, ठीक है, प्लस का फाइव। तो x minus three y minus fifteen plus five यानी माइनस फिफ्टीन में फाइव सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो आपका क्या आ जाएगा माइनस टेन आ जाएगा। होता ए डी है, माइनस फिफ्टीन में फाइव ऐड करेंगे तो माइनस टेन बचेगा, मतलब ये समझ लीजिए माइनस पंद्रह में पाँच रुपये जमा करते हैं फिर भी आपका दस रुपया बच गया। तो ये आपका इक्वेशन क्या हो गया फर्स्ट हो गया, ये पहली कंडीशन से। दूसरी शर्त में ये कह रहा था दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दोगुनी रह जाएगी। तो पहले तो दस वर्ष पश्चात दोनों का उम्र निकालेंगे, तो लिखेंगे दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु, तो जब बाद, पश्चात का मतलब होता है बाद, तो एक्स प्लस टेन वर्ष हो जाएगा। इसी प्रकार दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु हो जाएगा वाई प्लस टेन। अब प्रश्न के अनुसार दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दोगुनी रह जाएगी, तो नूरी की आयु सोनू की आयु की दोगुनी रह जाएगी, मतलब दो से सोनू की आयु में गुणा कर देंगे, दोनों वैल्यू बराबर हो गया, यही कह रहा था। तो x plus ten is equal to two का वाई में हुआ टू वाई और टू टेन ज़ा ट्वेंटी, तो एक्स यहीं रहने दिया गया, प्लस टू वाई इधर गया तो माइनस टू वाई, प्लस का ट्वेंटी यही है, और प्लस टेन जब लेफ्ट से यानी बायां से दाएं में जाएगा तो आपका ये प्लस है तो माइनस का टेन हो गया, x minus two y equals to ten आ गया इक्वेशन सेकेंड। ठीक है, अब आगे हम सॉल्व कर लेंगे, यहाँ पे लिख देंगे समीकरण एक और समीकरण दो से। समीकरण एक आपको पता है x minus three y equals to minus ten आया था समीकरण एक, और x minus two y equals to ten आया था समीकरण दो। तो देखिए x की वैल्यू अलग अलग है, x का यहाँ y का गुणांक सॉरी y का गुणांक थ्री है, y का गुणांक टू है, लेकिन ये दोनों x सेम है, लेकिन साइन प्लस है। तो जब कभी ऐसा कंडीशन आ जाता है वैल्यू सेम हो और साइन सेम है तो घटाते हैं, घटाने पे साइन आपका क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। ये देखिए प्लस है तो माइनस लिखा गया, माइनस है तो प्लस और प्लस है तो माइनस, तो प्लस माइनस से कट गया। ये माइनस का थ्री वाई है प्लस का टू वाई, तो ज़्यादा ये है तो साइन इसी का रहेगा। थ्री में से टू घटा भले से लेंगे लेकिन माइनस वाई हो जाएगा, minus ten minus ten twenty, तो माइनस से माइनस कट गया, वाई की वैल्यू क्या आ गया ट्वेंटी, और वाई है आपका सोनू का आयु, तो वाई का कितना आ गया बीस, यानी सोनू की आयु बीस वर्ष हो गई। इसी प्रकार समीकरण एक से एक्स माइनस थ्री वाई है थ्री इंटू ट्वेंटी, तो ये सिक्सटी हो गया, एक्स इक्वल्स टू माइनस उधर गया तो देखो ध्यान से एक्स माइनस वाई की वैल्यू ट्वेंटी समीकरण एक में रखें तो थ्री वाई है, तो टू थ्री इंटू ट्वेंटी और माइनस टेन है ही, माइनस टेन यही है, माइनस थ्री टू जा ट्वेंटी का मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी, तो माइनस उधर गया प्लस हो गया, तो माइनस टेन प्लस सिक्सटी तो साठ में दस घटाएंगे पचास, यानी नूरी की आयु कितना था पचास वर्ष है वर्तमान, और सोनू की वर्तमान आयु कितना है बीस वर्ष है। तो I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे समझ आ गया होगा। Thank you.